Welcome guys. तो लास्ट लेक्चर में हमने जो हमारी एक्सरसाइज 1.1 थी एनसीईआरटी की उसको कंप्लीट किया था। तो आगे हम चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। तो अगला जो हमारा टॉपिक है वो है types of sets. तो अब हम ये पढ़ने वाले हैं कि जो सेट्स होते हैं हमारे पास वो कितनी टाइप्स के होते हैं। ओके, तो जो सबसे पहले हमारे पास जो सबसे इम्पोर्टेंट रहता है वो रहता है हमारे पास that is a empty set, that is empty set. तो इसकी जो डेफिनेशन है हमारे पास उसमें क्या आता है कि उस सेट को हम empty set बोलते हैं which has no elements, that is the which has no element. एक ऐसा सेट जिसमें हमारे पास कोई भी एलिमेंट्स नहीं होता, ठीक है, तो उस सेट को हम क्या बोलते हैं, empty set बोलते हैं। और इसको हम डिनोट करते हैं, इट इज़ डिनोटेड बाय, ठीक है, इसके लिए हम ये सेट सिंबल यूज़ करते हैं, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, या सिर्फ आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। और empty set को हम इसका अल्टरनेट नेम होता है वॉइड सेट। ओके, तो इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत ही स्टूडेंट्स है वो मिस्टेक करते हैं। तो देखिए, जैसे कि मैंने एक सेट लिखा ए, तो अब इसमें हमने क्या लिखा कि x belongs to real number, वो सभी रियल नंबर्स जिनको स्क्वायर करने के बाद क्या आ जाए, माइनस वन आ जाए। तो क्या आप एक कोई भी एक मेरे को ऐसा रियल नंबर बता सकते हैं जिसका स्क्वायर करने के बाद क्या आ जाए, माइनस वन हो जाए? तो ऐसा कोई भी हमारे पास रियल नंबर नहीं है। तो that means जो ये सेट है हमारे पास, इस सेट में एलिमेंट्स क्या आएंगे, कोई भी एक ऐसा एलिमेंट नहीं मिला जो इस सेट में फिट कर रहा हो, इसकी डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा हो। ओके, तो इस तरह के जो सेट्स होते हैं तो हम लिखेंगे कि ए सेट क्या है हमारे पास, एक तरह से ये empty set है। तो कुछ बच्चे देखिए इसमें गलती क्या करते हैं, इस सेट को क्या लिख देते हैं, ए इज इक्वल टू उसमें ज़ीरो डाल देते हैं, ठीक है। देखिए जो ये ज़ीरो होता है हमारे पास ये रॉन्ग हो जाएगा। तो ज़ीरो का मतलब क्या हुआ कि इसमें हमने एलिमेंट्स जो है वो ज़ीरो ले लिया, मतलब कि ज़ीरो का स्क्वायर करने के बाद हमको माइनस वन मिलेगा, इसका ये मीनिंग हो गया। तो जो ये चीज़ है हमारे पास वो टोटली ही रॉन्ग है। तो आपको कैसे मेंशन करना है उसको, जो ए सेट है हमारे पास वो एक तरह से ये empty set बनेगा, ये वाला। इसके बाद एक और एग्जांपल करते हैं हम इसकी, एक सेट ले लेते हैं B such that x belongs to natural number and जो x है हमारे पास वो क्या है, टेन से लेस है और नाइन से ग्रेटर है। तो अगर आप कोई ऐसा नेचुरल नंबर सोचोगे कि जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे, तो हमारे पास ऐसा कोई भी नेचुरल नंबर नहीं है जो इस कंडीशन को क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो that means अब की बार फिर से जो ये सेट बनेगा वो क्या बनेगा हमारे पास, एक empty set बनेगा। इसमें कभी भी हमने ज़ीरो नहीं डालना।
फाइन। और जो empty set होता है इसको हम अल्टरनेट नेम से भी बोलते हैं, that is a null set. इसको हम नल सेट, वॉइड सेट या empty set, ठीक है, ये इसके अल्टरनेट नेम्स रहते हैं जिनको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये रहा हमारे पास empty set. जो सेकंड टाइप का सेट होते हैं हमारे पास वो होते हैं singleton set. तो आपको नाम से ही क्लियर है, तो देखिए singleton, singleton, तो इसमें वर्ड कौन सा आ रहा है, सिंगल। तो सिंगल का मतलब क्या होता है, एक। तो that mean singleton set हमारे पास ऐसे sets होते हैं जिनमें सिर्फ एक ही एलिमेंट्स आता है, that is which has only one element. तो ऐसे sets जिनमें सिर्फ हमारे पास एक ही एलिमेंट होता है उन सभी sets को हम क्या बोलते हैं, singleton set बोलते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए देखिए, हम एक सेट ले लेते हैं ए और उसमें हम क्या लेते हैं कि x belongs to natural number, वो सभी नेचुरल नंबर्स जिनका स्क्वायर करने के बाद हमारे पास क्या आए, 4। ओके, तो इसका हमारे पास आंसर क्या आएगा, ओनली 2। तो बेसिकली 2 और माइनस टू होते हैं, क्योंकि माइनस टू हमारे पास एक नेचुरल नंबर नहीं है तो हम इसमें वो इंक्लूड नहीं करेंगे। तो ये हमारे पास जो ए सेट है वो क्या होगा, एक singleton set होगा, क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट्स आ रहे हैं। इसी तरह से हम एक और सेट ले लेते हैं बी, तो उसमें भी क्या होगा, that is x belongs to natural number such that x lie कर रहा है 10 से और 8 में। तो अगर मैं इस सेट के एलिमेंट्स लिखूंगा तो इसमें हमारे पास सिर्फ एक ही सेट मिलेगा, एक ही एलिमेंट मिलेगा 9। तो that means इसमें भी एक ही एलिमेंट आ रहा है और इस सेट को क्या बोलते हैं हम, singleton sets कहते हैं। अब उसके बाद हमारे पास थर्ड टाइप आ जाती है। जो बेसिकली हमारे पास sets होते हैं वो दो टाइप के पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, या तो उस सेट में हमारे पास फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हों या उसके पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हों। तो जिनके पास फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं उन सभी sets को हम क्या बोलते हैं, वो क्या हैं, finite sets हैं। और जिनके पास हम finite sets नहीं होते, जिनको, जिनके एलिमेंट्स को हम एग्जैक्टली काउंट नहीं कर सकते, वो सभी sets क्या बन जाते हैं हमारे पास, infinite set बन जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं finite sets की। तो वो sets जिनके पास which has finite number of elements, तो उन सभी sets को हम क्या बोलते हैं, Finite sets. Okay, for example के लिए आप देखिए जो हमने ऊपर सेट्स लिखे हैं, that is A set, B set, और यहाँ पर ये सब, ये दोनों सेट्स क्या हैं हमारे पास, finite sets हैं, ठीक है। इसके अलावा हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं। ए सेट है such that x belongs to natural number and x lie कर रहा है हमारे पास हंड्रेड से लेकर वन तक। तो अब इसमें जो एलिमेंट्स होंगे हमारे पास वो क्या होंगे, वन टू थ्री फोर। इसमें जो एलिमेंट्स होंगे वो क्या होंगे, one two three and up to so on, ये हमारे पास हंड्रेड तक जाएगा। तो that means इस सेट में हमारे पास कितने नंबर्स हैं, हंड्रेड। ओके, तो ये सेट्स क्या होते हैं हमारे पास, एक तरह से finite set होते हैं। और उसके बाद जो हमारे पास the number, जो इसमें पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, that is the, the number of, इसको यहाँ पर लिखते हैं the number of elements in set, उसको हम क्या बोलते हैं, is called cardinal number और ऑर्डर ऑफ सेट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है order of set. Order of set का मतलब क्या होता है कि उस सेट में हमारे पास कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं, और इसको हम डिनोट करते हैं एन ऑफ ए के साथ। ओके, तो जैसे कि हमारे पास जो ये सेट है, इस सेट में हमारे पास टोटल हंड्रेड एलिमेंट्स हैं, तो that means इस सेट का ऑर्डर कितना होगा हमारे पास, हंड्रेड होगा। तो हम इसको इस तरह से मेंशन करते हैं। अब एक और सेट ले लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक बी सेट है हमारे पास, और उसमें हम ले लेते हैं कि वो सभी के सभी इंटीजर्स सच that, तो इस सेट में हमारे पास कौन-कौन से मेंबर्स होंगे, माइनस वन, माइनस नाइन, उसके बाद माइनस वन, फिर ज़ीरो, फिर वन, फिर two and up to so on, ये टेन तक। तो इसमें भी फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, और इसमें हमारे पास टोटल कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स रहेंगे, वो रहेंगे आपके पास यहाँ से ट्वेंटी वन एलिमेंट्स रहेंगे, टेन टेन और ज़ीरो हमारे पास ट्वेंटी वन। तो that means अब की बार जो ये ऑर्डर होगा हमारे पास इस वाले सेट का, वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन हो जाएगा। तो finite set क्या होते हैं और उसका ऑर्डर, ऑर्डर क्या होते हैं, उस सेट में हमारे पास कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसको अच्छे से आपको आनी चाहिए। अब उसके बाद हमारी जो अगली टाइप होती है सेट्स की, वो होती है हमारे पास फिर फोर्थ टाइप, जो होती है हमारे पास infinite sets की।
तो जो infinite set होते हैं हमारे पास वो कौन से होते हैं, ठीक है, जो कि फाइनाइट नहीं होंगे, that is which has infinite number of elements. तो जो ऐसे सेट्स होते हैं इन सेट्स को क्या बोलते हैं हम, infinite sets बोलते हैं। जैसे कि हमारे पास एक सेट है A, x belongs to natural number such that x greater than equal to 100। तो इस सेट में हमारे पास कौन-कौन से मेंबर्स रहेंगे, वो रहेंगे आपके पास 100, 101, 102 एंड अप टू सो ऑन, ऐसे ही चलता जाएगा इन्फानाइटली। तो इसमें हम, हम एग्जैक्टली काउंट नहीं कर सकते कि इस सेट में हमारे पास कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं। तो that means जो ये सेट होगा हमारे पास वो क्या होगा, एक infinite set होगा। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल बी ले लेते हैं एक और। इसमें क्या है हमारे पास, x belongs to real number such that x is strictly less than 0 and 1 greater than. तो जो ये सेट होता है तो यहाँ से देखिए ये मेरे पास नंबर लाइन और यहाँ पर 0 और यहाँ पर 1, ठीक है, तो ये मेरे पास पड़े हैं। अब इनके बीच में हमारे पास क्या होती हैं, एवरी टाइम क्या होते हैं, इन्फानाइट नंबर्स होते हैं, हम इनको नहीं काउंट कर सकते। इनके बीच में हमारे पास कितने रियल नंबर्स हैं, इन्फानाइट नंबर्स होते हैं। तो that means ये भी हमारे पास क्या होगा, एक infinite set होगा। होप सो आप जो हमने ये चार टाइप्स के सेट्स की हैं इनकी आपको डेफिनेशन अच्छे से समझ आई होगी और साथ ही में इनकी जो हमने ये एग्जांपल्स की हैं वो भी आपको अच्छे से समझ में आई होंगी। तो अगले लेक्चर में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट सेट्स जो हैं that is the equal sets and equivalent sets में क्या डिफरेंस है। एक होते हैं इक्वल सेट्स और एक होते हैं हमारे पास इक्वलेंट सेट्स। तो इन दोनों में हम डिफरेंस को हमारा जो लास्ट, अ, नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें डिस्कस करेंगे।